अगर आप एक इंडियन है तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। और वीडियो देखने के बाद आपको इंडियन होने पर थोड़ा सा प्राउड फील हुआ ना, तो ये वीडियो को ज़रूर शेयर करना मेरे दोस्त। तो चलिए आज हम इस वीडियो पे बात करते हैं इंडिया की खुद की navigation system Navic के बारे में, और ये Navic क्या है और आखिर कैसे ये सबसे बेहतर है वर्ल्ड की अदर navigation system में। आज के इस वीडियो पे हम बात करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त देवाशीष सर। आप देख रहे हैं हमारी खुद की YouTube channel TD TECH INFO। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं बात करता हूं पहले Navic क्या है। Navigation with Indian constellation, navigation with Indian constellation या Navic भारतीय navigation system है जो कि GPS की एक अल्टरनेटिव है और इसको बनाया है हमारी ISRO ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने। Navic को भारतीय navigation system है जो कि GPS से भी बेहतर है। प्रोजेक्ट का नाम I R N S S है। प्रोजेक्ट का नाम I R N S S रखा गया था। Navic भारत के लिए भारत का द्वारा निर्मित क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। ये सटीक वास्तविक समय स्थिति, समय सेवाओं और संदेश के लिए ISRO के द्वारा डिजाइन किया गया है। मूल रूप से ये GPS ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम का एक ही विकल्प है और जिसको यूएस के द्वारा चलाया जाता है। Navic और GPS के अंतर मुख्य जो अंतर है ये है कि Navic सिर्फ इंडिया और इंडिया के आसपास पड़ोसी कंट्री के ऊपर काम करता है और GPS जो ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम है वो दुनिया भर में सारे एरिया को कवर करता है। हम बात करते हैं अभी भारत में अपनी स्वयं की navigation system का निर्माण करने का कारण अमेरिका पर अपनी निर्भरता को कम कर रहा है। अन्य देश ने भी पहले से अपनी navigation system को बना चुके थे और भारत ने सात साल की कड़ी मेहनत के बाद इस navigation system को फिलहाल चालू कर दिया है। आपको कुछ उदाहरण हम देते हैं, जैसे कि रूस के पास ग्लोनास है, चीन के पास बाइडू मैप है और यूरोप के पास गैलीलियो था और यूएस के पास GPS था और फिलहाल के लिए इस रेस में भारत भी शामिल हो चुका है। अभी भारत के पास खुद का navigation system यानी Navic है। वर्तमान में भारत अपनी क्षेत्र और आसपास की पड़ोसियों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है और ISRO ने योजना कर रहा है कि आने अगले आने वाले टाइम पर ISRO ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम की तरह दुनिया भर में भी कंट्रोल कर सकता है। अभी हम बात करेंगे कैसे काम करता है ये Navic। सबसे पहले Navic का पास वर्तमान में कुल नौ सैटेलाइट ऐसे हैं जो कि पृथ्वी की उच्च कक्षा में तैनात है और पृथ्वी की सतह में लगभग थर्टी फाइव के यानी पैंतीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर है और सभी उपग्रह भारत के साथ एक सीधे रेखा में है। उपग्रह तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में एक पूरे चक्कर लगाता है जो कि पृथ्वी की सटीक कक्षा की अवधि के साथ समकक्ष है।
सात उपग्रहों में से तीन भूस्थौतिक कक्षों पर घूमता है और लगातार भारत के ग्राउंड स्टेशन के साथ सीधे रेखा में रहता है, जबकि उपग्रहों में से चार जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में 29 डिग्री पर संजोग से दिए गए झुकाव पर चार उपग्रह की आवाजाही आठ के आंकड़े से मिलती जुलती है, जिस तरह से खगोल विज्ञान ने एल्मा कहा जाता है। हर एक में तीन रुबिडियम परमाणु घड़ियां है, जो कि अनिवार्य रूप से रेडियो आवृत्तियों का उपयोग करते हुए पृथ्वी पर दूरी, समय और आपकी सटीक स्थिति की गणना करने के लिए उपकरण है। Navic उपग्रह हमेशा GPS की विपरीत भारत के साथ प्रत्यक्ष पुष्टि बनाए रखते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अत्यधिक सटीक जियोलोकेशन, तेजी से लॉन्चिंग और घने क्षेत्रों में भी अधिक प्रवेश होता है। GPS वर्सेस Navic, भारत की सैटेलाइट navigation system का भविष्य कवरेज। सबसे पहले कवरेज के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये उपग्रह नेविगेशन प्रणाली का सबसे महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक है। हम बात करेंगे Navic पूरी भारत में और अपनी भारत की सीमाओं यानी पड़ोसी राष्ट्रों पर 1500 किलोमीटर क्षेत्रों को कवर करता है। Navic का कवरेज बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका और चीन की कुछ उत्तरी हिस्सों पर फैला हुआ है, जबकि GPS पूरी दुनिया भर में अपनी सर्विस को लेकर मशहूर है और यानी GPS का इस्तेमाल आप दुनिया भर में किसी भी क्षेत्र से कर सकते हैं, पर Navic का इस्तेमाल India और कुछ पड़ोसी राष्ट्र जैसे बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका यानी चीन की बॉर्डर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Navic और आने वाले वर्षों में इसका विस्तार करेगा। ISRO ने पहले कवरेज और स्थिति सटीकता को सुधारने के लिए चार सैटेलाइट को लॉन्च कर चुका है और आगे आने वाले टाइम पर ये ग्लोबली भी अपनी सर्विस को दे सकता है। उपग्रह के बारे में हम बात करेंगे तो वर्तमान Navic में पृथ्वी के कक्षा में कुल सात उपग्रह है, जबकि GPS में पृथ्वी की चार और घूमने वाला कुल 31 परिचालन उपग्रह GPS के पास है, जबकि GPS के सभी क्षेत्रों की कवर करने के लिए केवल 24 उपग्रहों का आवश्यकता होता है। हाल ही में अमेरिका ने सटीक स्थान मानचित्रण करने के लिए और एक उपग्रह को भी लॉन्चिंग किया है। इसके अलावा Navic स्मार्टफोन और वाणिज्यिक वाहनों जैसे उपकरण का पता लगाने के लिए एल फाइव आवृत्ति का उपयोग करता है। सामान्य उपयोगकर्ताओं के लिए इस सेवा को मानक स्थिति सेवा एस पी एस का नाम दिया गया है। दूसरी ओर Navic सैन्य उपयोगकर्ता यानी आर्मी की यूजेस के लिए एस बैंड आवृत्ति का उपयोग करता है, जो कि एनक्रिप्टेड है और सार्वजनिक उपयोग के लिए उसको अवेलेबल नहीं किया गया है। इसे प्रतिबंधित सेवा यानी एनक्रिप्टेड सर्विस कहा जाता है। GPS के बारे में बात करते हुए ये सामान्य और सैन्य उपयोग दोनों के लिए एल एल वन और एल फाइव आवृत्तियों का उपयोग करता है, इसलिए उपयोग का संख्या को संदर्भ में GPS का स्पष्ट रूप से एक ऊपरी हाथ है, क्योंकि ये पूरी दुनिया को कवर करता है। अब हम Navic वर्सेस GPS स्थिति सटीकता के बीच में चर्चा करेंगे। Navic के बारे में सबसे अच्छी बात या सटीकता है जो कि GPS से भी बेहतर है। जब Navic 24 आवर लगभग लेता है पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए, उसी वक्त GPS को 11 आवर लगता है। और इसी तरह Navic GPS से भी बेहतर यानी सटीक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है और GPS का थोड़ा बहुत गलत इंफॉर्मेशन होता है। अब हम पहाड़ी स्थान या घंच अरण्य के बारे में बात करेंगे, जहां से कौन सा लोकेशन यानी navigation system आपको सटीक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। हम सभी जानते हैं कि Navic उपग्रह का तारामंडल पृथ्वी की सतह से लगभग 35,000 किलोमीटर किमी का दूर में है, उच्च कक्षा में संचालित किया गया है। दूसरी ओर हम GPS के बारे में बात करेंगे तो GPS उपग्रह मध्यम पृथ्वी की कक्षा में संचालित होने है, जो कि लगभग 20,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर है। Navic उपग्रह पृथ्वी की सतह से बहुत ऊपर है, इसलिए सिग्नल पहाड़ी से अवरुद्ध नहीं हो सकता है। दूसरी ओर GPS उपग्रह मध्यम कक्षा में चल रही है, इसीलिए विशेष रूप से क्षितिज पर पहाड़ी द्वारा सिग्नल अवरुद्ध होने का संभावना है। तो एक तरह से Navic को बिना किसी बाधा के भारत की लंबाई और चौड़ा में काम करने के लिए डिजाइन किया गया है, चाहे वो सुदूर हिमालय पहाड़ों हो या शिथिल समतल हो। Navic में सामान्य उपयोगकर्ताओं के लिए 5 मीटर से लेकर 20 मीटर और सैन्य उपयोगकर्ताओं के लिए 0.5 मीटर की स्थिति सटीकता है, जो कि आश्चर्यजनक है और GPS को भी मात दे देता है इसी केस में। और GPS में भी 20 मीटर से कम की एक समान स्थिति, लेकिन सेलुलर ट्रायंगुलेशन के साथ विस्तार हो सकता है। Navic के पास भारत के साथ हर समय एक सीधी रेखा है, इसलिए स्थिति सटीकता प्रदान करने में GPS से Navic सबसे बेहतर है। क्या Navic के साथ कोई समस्या है? हालांकि 2016 और 2017 में नवग्रह उपग्रह में परमाणु घड़ी का विफलता की खबरें थी और यूरोपीय संघ की गैलीलियो उपग्रह में भी सेम प्रॉब्लम था। इस समस्या को रोकने के लिए ISRO प्रत्येक उपग्रह पर केवल एक परमाणु घड़ी का उपयोग कर रहा है और अन्य दो घड़ी को वो बैकअप के रूप में रखा है। इसका अलावा जमीन पर मौजूद दो उपग्रहों को एटॉमिक क्लॉक आगे सुधार से गुजरता है। पिछले साल अक्टूबर में ISRO ने भारत में Navic संगत स्मार्टफोन लाने के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन चिप मैन्युफैक्चर के साथ बात किया था। उस दौरान क्वालकॉम ने भी अनाउंस किया था स्नैपड्रैगन 720 G six sixty two four sixty यानी Navic का सपोर्ट के साथ आएगा। हालांकि हार्डवेयर सपोर्ट भी दिया दिया गया है इसी प्रोसेसर के अंडर एंड न्यू सॉफ्टवेयर के दौरान इसमें भी अवेलेबिलिटी हो जाएगा। आपकी बेहतर इन्फॉर्मेशन के लिए बता देना चाहेंगे, हालांकि न्यू लॉन्च हुआ स्नैपड्रैगन 690 प्रोसेसर 5G chipset में भी Navic का सपोर्ट भी दे दिया गया है। वर्तमान में भारत में Realme X fifty Pro, iQOO three और Redmi का Note 9 Pro ये सपोर्ट करता है Navic का। Can we get Navic support by software update? बहुत सारे कस्टमर ये पूछते हैं क्या सॉफ्टवेयर की अपडेट के दौरान पुराने स्मार्टफोन पे भी Navic का सपोर्ट भी दिया जा सकता है? नो, किसी भी पुराने स्मार्टफोन पे आप Navic का सॉफ्टवेयर अपडेट के दौरान नहीं दे सकते। Navic सपोर्ट करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है चिपसेट के अंडर यानी हार्डवेयर के अंडर Navic का सपोर्ट होना चाहिए। उसके बाद आप सॉफ्टवेयर अपडेट देते तो ये सपोर्ट करेगा, अलावा नहीं कर सकता है। तो हम बात करना चाहेंगे अभी Goggle map सपोर्ट Navic को सपोर्ट करता है या नहीं। इसमें हम बता देना चाहेंगे जितने सारे software side of point of view पे दिखा जाए तो Navic आप जैसे Goggle map, बाइडू, गालीलियो ये सब Navic का सपोर्ट भी ठीक करता है। पर इसके लिए आपको स्नैपड्रैगन, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 460, 690 जैसे प्रोसेसर होना चाहिए आपकी मोबाइल के अंडर। हम आपको बता देना चाहेंगे कैसे आप सपोर्ट चेक कर सकते हैं आपके स्मार्टफोन Navic को सपोर्ट करता है या नहीं। इसके लिए आपको दोनों एप्लीकेशन का डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि प्ले स्टोर में अवेलेबल है। एप्लीकेशन का नाम है GPS टेस्ट जो कि फ्री है, और GNSS test नाम की एप्लीकेशन आप डाउनलोड सिंपली कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद आप Navic की कंपेटेबिलिटी चेक कीजिए। अगर ये आप डिटेक्ट, डिटेक्ट करता है इंडियन सैटेलाइट को आपकी मोबाइल के अंडर तो ये आपको Navic के सपोर्ट करता है। और बेटर सैटेलाइट डिटेक्शन के लिए आप इसको आउटडोर में ही ट्राई करें। हम अभी बात करेंगे Navic वर्सेस GPS के बारे में। तो new age satellite system point of view पे देखा जाए तो Navic जो है वो इंडियन टीम की द्वारा यानी ISRO के द्वारा बना गया है। 1999 का हम बात करेंगे तो कारगिल वार के समय जब इंडिया की आर्मी ने आ, मदद मांगा था यूएसए की, यूएसए को, और यूएसए ने तभी मना कर दिया था कि हम अपनी GPS सिस्टम को इंडिया को नहीं दे सकते युद्ध यानी वार के लिए। अभी इंडिया के पास खुद की navigation system है तो जो कि GPS से भी बेहतर है और ये सबसे अच्छा है, और इंडिया इसको युद्धकालीन भर्ती यानी वार के समय भी यूज कर सकता है, जो कि सबसे बेहतर बनाता है इसको। और अभी हम आपको बता देना चाहेंगे, हमने आपको पूरी स्टोरी बता दिया Navic केस क्या है और Navic कैसे GPS से बेहतर है और क्या-क्या स्पेसिफिकेशन फीचर्स होता है Navic के अंडर, और फुल डिटेल्स मैंने बता चुकी हूँ आपको Navic के बारे में। अगर आपको Navic के बारे में और कुछ जानना है या इसके रिलेटेड कोई सजेशन या डाउट है आपको तो कमेंट सेक्शन पर लिखना मत भूलिए। अगर वीडियो आपको पसंद आ गया तो एक इंडियन होने पर आपको प्राउड फील हो रहा है खुद की सिस्टम navigation system को लेके, तो इस वीडियो पे एक लाइक तो बनता है मेरे दोस्त। अगर आप मैं इस वीडियो से इंस्पायर्ड है और इस वीडियो आपको बेहद ही पसंद आ गया तो शेयर करें इंडिया की ये खुद की सॉफ्टवेयर यानी खुद की navigation system, जो कि और दूसरों को भी बताए इंडिया भी किसी से कम नहीं है। हम भी दुनिया भर में हमारा एक नया पहचान बना चुके हैं। हम चौथी नंबर पर एक देश ऐसे राष्ट्र है जो कि खुद का navigation system बना चुके हैं और जो कि यूएसए यूएसए का GPS से भी बेहतर है। तो इस वीडियो को शेयर तो बनता है मेरे दोस्त, जरूर शेयर करें अपनी व्हाट्सअप, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर। और फिर मुलाकात होगी ऐसे interesting and technology related video के साथ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम। और वीडियो बेहद ही पसंद आ गया है तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप पे हमारे अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो गुड बाय।